कुख्याद गैंक्टर लॉरेंस बिस्तोई को बहुत जल्दी ही हरियाना की गुरुग्राम पुलीस प्रोडक्शन वारन पर लाने वाली है इसके लिए क्राइम रांच ने तैयारी तेज करती है गुरुग्राम पुलीस ने कोर्ड में 13 अक्टूबर को प्रोडक्शन वारन के लिए एक याच का दाखिल की है सोद्रों के मताबिक लॉरेंस में सोई इस वक्त गुजरात के एहमदाबाद के साबर मती जेल में बंद है प्रोडक्शन वारन के दौरान लॉरेंस से खोड में दोहरे हत्याकान के मामले में पोस्ताच के जाएगी हट्याब भी उससे पोस्ताच कर सकती है आपको बता दे कि पिछले साल 25 फरवरी को गाउं खोड में पोर्वजिला पार्शत परमजीट ठकरान और सुरजीट ठकरान को बाइक सवार बदमाशों ने उनके घर के नस्दी की गोलिया मारी थी दोनों के उस वक्त मौके पर मौत हो गए थी इस हत्याकान को अंजाम देने का आरोप कोख्याद गैंक्टर लॉरेंस बिस्नोई के गैंग के उपर है इस मामले में गैंग के 20 से ज़्यादा शूटर और अन्निगुर्गे अब तक गिरपतार हो चुके है गिरपतार किये गए आरोपितों से पोस्ताच के मताबिक गैंग ने इलाके में वर्चल्स पर को स्थापित करने के लिए एक साथ तीन भाईयों परमजीट ठकरान, सुजीट ठकरान और अजीट ठकरान की हत्या करने की साजिस्त्राची थी वारदात के वक्त तीनों भाई एक जगह पर नहीं थे, इस वज़ए से गैंग दो ही भाई को अपना निशाना बना पाया था अब क्राइम ब्रांच की टीम लॉरेंस बिस्तोई को प्रोडक्शन वारन पर लाने की तयारी कर रही है एस मामले में एसीपी क्राइम वरूर दहिया ने कहाए कि गाउखोड के दोरे हत्याकार्ण के मामले में लॉरेंस बिस्तोई से पोस्ताच करनी है उसमें उसके गैंग का नाम सामने आया था, गैंग के बीच से जादा कुरगे अब तक गिरफतार हो चुके है लॉरेंस बिस्तोई से पोस्ताच के बाद अन्य मामलों की भी जानकारी निकल कर सामने आ सकती है